तो सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करें कि ये इसके राइटर कौन है, the sound and the fury, तो आपके अमेरिकन ऑथर हैं William Faulkner. तो दो क्वेश्चन आपके बनते हैं, एक तो कि जो राइटर हैं the sound and the fury के वो कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो वो हैं आपके अमेरिकन राइटर हैं। नेक्स्ट है आपका it employs several narrative styles including stream of consciousness. तो इसमें भी जो एक मॉडर्न लिटरेचर की हम बात करें तो उसका एक स्टाइल है वो है आपका स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, और uh, क्योंकि मॉडर्निस्ट राइटर हैं तो उन्होंने इसे यूज़ किया है। It is published in nineteen twenty nine. The Sound and the Fury was Faulkner's fourth novel. ध्यान दीजिए कि ये कौन सा है, फोर्थ नॉवल है, and was not immediately successful. इसमें uh, अभी जब हम इसके वर्क के बैकग्राउंड के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें पता चलेगा कि इसका जो ये नाम लिया गया है the sound and the fury, ये कहाँ से लिया गया है, तो हमें पता चलेगा कि ये मैकबेथ से लिया गया है। और इसका पहले जो साउंड, अगर हम इसका नाम देखें the sound and the fury, तो ये सक्सेसफुल जब हो गई तब इसका नाम the sound and fury रखा गया था, इससे पहले इसका नाम कुछ और था। तो अभी देखेंगे हम इसको। In nineteen thirty one, however, when uh, Faulkner's sixth novel Sanctuary was uh, published, uh, uh, we will say uh, here it was a great story. Sensationalist uh, story was there, uh, which Faulkner later said was written only for money. The Sound and the Fury uh, also became commercially successful and Faulkner began to receive critical attention. तो जब हमें इस तरह की कोई information मिलती है तो वो हमें काफ़ी दिनों तक याद रहती है कि जैसे हमने कहा कि साउंड एंड the fury जो है वो इमीडिएट सक्सेस नहीं थी, लेकिन वो बाद में क्या हुई, सक्सेसफुल हुई और फिर उसका नाम चेंज किया गया था। अगर हम इसके जेनर के बारे में बात करें कि कौन कौन से इसमें जेनरा थे, तो first is southern gothic novel and this is modernist novel. तो अभी मैंने जो स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस आपको बताया था वो आपका मॉडर्निस्ट नॉवल का ही पार्ट है। In nineteen ninety eight the Modern Library ranked The Sound and the Fury sixth on its uh, list of the hundred best English language novels of twentieth century. तो अगर हम देखें कि इसकी जो अचीवमेंट है इस वर्क की, वो ये भी है कि ये सिक्स्थ रैंक की गई थी हंड्रेड नॉवेल्स में। अब आ जाते हैं, बात करते हैं बैकग्राउंड ऑफ the novel के बारे में। When Faulkner began writing the story that would develop into this Sound and the Fury, it was tentatively titled Twilight. तो इसका, जैसे मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि जो इसका नाम था वो पहले क्या था, Twilight, and narrated by a fourth Compson child. तो इसका जो टाइटल था, पुराना जो टाइटल था वो आपका ये था ट्विलाइट, बाद में इसको साउंड एंड the fury किया गया था। और इसमें सिंपली आप सीधे बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं, तो सीधे आप लोगों को याद रखना है, जो याद रखने वाली चीज़ है वो है कि मैकबेथ का <coughs> सॉरी, मैकबेथ की जो फेमस सॉन्ग लिखी थी उसमें एक्ट फाइव में ये था और सीन फाइव था। तो इन्हीं से सारी चीज़ें क्वेश्चन बन जाती है कि बन जाते हैं। जैसे हमने कहा कि क्वेश्चन बनेगा कि कहाँ से ये नाम लिया गया था, तो ये मैकबेथ से लिया गया था। और कौन सा एक्ट था, तो एक्ट कौन सा था आपका, एक्ट फिफ्थ था, सीन फाइव था। और विलियम शेक्सपियर का ये वर्क है। अगर आप इंग्लिश लिटरेचर स्टडी करते हैं तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है कि किसका ये वर्क था। अब देखते हैं ये जो लाइन है वो आपको लास्ट वाली लाइन आप लोग देख सकते हैं, and this is heard no more, it it's a tale told by an idiot full of sound and fury. तो यहाँ से ये उन्होंने इस वर्क का नाम लिया था। अब बात करेंगे हम, सीधे आ जाएंगे इसमें कैरेक्टर्स के बारे में। तो जब आपको पीडीएफ मिल जाएगी तो आप लोग डेफिनेटली इस पीडीएफ से डिटेल में स्टडी कर सकते हैं, गो थ्रू हो सकते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को वो जो exam point point of view से जो क्वेश्चंस बनेंगे जहाँ से, वो आप लोग देख सकते हैं। वन मोर थिंग कि आप हमारे अब हमारा जो ऐप है, ऐप पर आप लोगों को टेस्ट सीरीज़ मिल जाएंगी। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की फिफ्टीन हंड्रेड एग्ज़ाम्स, चाहे वो टीचिंग से रिलेटेड हो, अदर अदर एग्ज़ाम हो गवर्नमेंट सेक्टर के, तो उनके टेस्ट सीरीज़ आपको सारी टेस्ट सीरीज़ वहाँ पर मिल जाती है। और बहुत uh, जो कॉस्ट है वो बहुत कम है, वन वन फोर्टी नाइन से शुरू होती हैं। और अगर आप ईयरली सब्सक्रिप्शन भी लेते हैं तो three ninety nine, four ninety nine ही उसका सब्सक्रिप्शन है। तो आप अगर T G T, P G T English subject से you ji C net कर रहे हैं तो आप कोर्सेज ले सकते हैं और अपनी तैयारी बेहतर कर सकते हैं। तो चलिए अब हम कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले है जेसन कॉम्सन, ये फादर है इस फैमिली में, क्या है, ये फादर है। And he is a lawyer, ये एक लॉयर है और उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ, अब he is a pessimistic pessimist and alcoholic with cynical opinion that torment his son Quentin. तो उनका एक बेटा बेटा है क्विंटन, उसे वो टॉर्मेंट करता है। He also narrate several chapters of Absalom Absalom, ये जो पार्ट है एब्सलम एब्सलम का उसको नैरेट करता है। तो पहला जो कैरेक्टर है वो कौन है, जेसन कॉम्सन। तो कॉम्सन एक्चुअली जो फैमिली है आ, उसका टाइटल है। दूसरा आपका है कैरोलिन बैस्कॉम कॉम्सन। तो यहाँ पे आप कैरोलिन याद रख सकते हैं सिंपली। ये जेसन की वाइफ है, wife of Jason Compson third, a self-absorbed neurotic who has never shown affection for any of her child except Jason. तो यहाँ से ही क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों के लिए कि कौन सा वो बेटा था उसका कि जिसके लिए वो क्या करती थी, she showed some affection, otherwise she didn't show any kind of affection for her any any children. So वो था वो था आपका Jason. In her old age she has become an abusive हाइपोकॉन्ड्रियाक। तो अगर आप U P D G T P G T की तैयारी कर रहे हैं या के वी की, तो इस तरह के वर्ड्स आप लोगों को पूछे जा सकते हैं। हाइपोकॉन्ड्रियाक का मीनिंग होता है कि एक ऐसा इंसान, he thinks he is ill all the time, उसे ऐसा लगता है कि मैं हर टाइम क्या हूँ, बीमार हूँ, तो ऐसे इंसान को हाइपोकॉन्ड्रियाक बोला जाता है। जबकि वो ठीक भी हो तब भी वो ये सोचता है कि वो बीमार है। अब आ जाते हैं क्विंटन कॉम्पसन थर्ड, जिसके बारे में हमने ऊपर देखा कि आ, जिसको कि अब्यूसिव नेचर से बर्दाश्त करना पड़ता था अपने फादर का। The oldest Compson child, ये क्या है आपका ओल्डेस्ट है Quentin, and passionate and neurotic, he commits suicide as as the tragic culmination of the damaging influence of his father's pessimistic philosophy and his inability to cope with his sister's sexual uh, promiscuity. तो दो चीज़ों से दो चीज़ें थी और उनमें जो ये क्योंकि सुसाइड कर लेता है और सुसाइड करने का जो है रीज़न जो बड़ा था वो उसके फादर थे। He is also character in Absalom Absalom, the bridge over the Charles uh, River where he commits suicide in the novel bears a plaque of commemorate the character's life and death. अब आ जाते हैं कैडी, जो नेक्स्ट कैरेक्टर है वो है आपका Caddy Compson, the second Compson child, strong willed yet caring. तो जो कैडी है वो क्या है आपका आपके सेकंड चाइल्ड है। Benji's only real caregiver and Quentin's best friend. According to Faulkner, Caddy is the true hero of the novel. और इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं वो पूछे जाते हैं कि फॉकनर किसको अपने आ, अपनी नॉवल का जो है हीरो मानकर चलता है, तो वो है आपका Caddy. Caddy never develop a voice, rather her brother's emotions towards her provide towards her provide the development of her character. Then let's come to the next one. तो जो आपका नेक्स्ट था ये था आपका कैडी। कैडी जो है उनके सिस्टर है। Jason Compson fourth, the bitter openly racist third child who is troubled by monetary debt and sexual frustration. ये आपका जो है ये रेसिस्ट थर्ड चाइल्ड है उनका। He works as a farming goods store owned by a man named Earl and became head of the household in nineteen twelve. Has been embezzling Miss Quinton's support payments uh, for years. और जो जेसन है वो क्या है, जो क्विंटन uh, के लिए जो पेमेंट आती थी उसको क्या कर देता था, एम्बेजल कर देता था। एम्बेजल का मीनिंग होता है कि गबन कर देना या किसी के पैसे को अपने पास रख लेना। तो मिस क्विंटन के लिए उसकी मदर जो पैसा भेजती थी वो उसको एम्बेजल कर देता था। Benjamin nicknamed Benji born Maury Compson. तो बेंजामिन जो है उसका ही निकनेम क्या है, बेंजी है। वो उससे आप लोग बाद में भी देखेंगे जब हम स्टोरी देखेंगे। तो the mentally disabled four child who is constant source of shame and grief for her his family and specially her mother who insisted on his name change to Benjamin. और uh, वो क्या है आपका मेंटली डिसेबल्ड फोर्थ चाइल्ड है फैमिली का, और कहीं ना कहीं जो फैमिली है वो इस इस बात से क्या है बहुत दुखी रहती है और शर्मिंदगी महसूस करती है। Caddy is the only family member who shows some genuine love towards him. और कैडी ही है जो कि उसके लिए क्या करती है, आ, उसको थोड़ा बहुत केयर करती है। Lester albeit begrudgingly uh, shows concern for him occasionally but usually out of obligation. और लस्टर भी उसे कुछ अफेक्शन uh, शो करता है but it is just out of obligation. Has an almost animal like sixth sense about people, as he was able to tell that Caddy had lost her virginity uh, just from her smell. और उसके पास में सिक्स्थ सेंस है। And the model of Benji's character may have had its uh, beginning in the nineteen twenty-five New Orleans Times uh, Picayune sketch by Faulkner entitled The Kingdom of God. Now let's come to the next one. Uh, next one, Dulcie Gibson. जो next character है वो आपका Dulcie Gibson है। The matriarch of her servant family, which includes her own three children, Wes, Phronsie and T B, and her grandchild Luster, uh, Phronie's son, and they serve as Benjamin's caretakers throughout his life. तो सभी क्या ये हैं, बेंजामिन के caretaker है। Miss Quinton's Compson, daughter of Caddy's, who goes to live with, यहाँ पे मिस क्विंटन uh, है जो वो कौन है, daughter of Caddy who goes to live with Compson's when Herbert divorced Caddy. Uh, she is wild, promiscuous and eventually runs away from home, often referred as to Quentin second. उस इसको क्विंटन सेकंड बोला जाता है। नीचे हम जब स्टोरी में क्विंटन सेकंड भी पढ़ेंगे तो आ, जो इसकी समरी हम देखेंगे उसमें क्विंटन सेकंड भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। Miss Quinton by readers to distinguish her from her uncle for whom she was named.
Style and structure के बारे में बात करते हैं। The four parts of the novel, तो नॉवल कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है? फोर पार्ट्स में डिवाइडेड है and relate many of the same episode, each from the different point of view and therefore with emphasis on different themes and events. This interweaving and non-linear structure, तो हमें एक non-linear structure इसमें वर्क में देखने को मिलेगा, makes any true synopsis of the novel difficult, especially since the narrators are all unreliable in their own way, making their accounts not necessarily trustworthy at all time. और जब भी आप इस नॉवल को पढ़ेंगे तो आपको एक फील आएगा नॉन लाइनर स्ट्रक्चर का, और इसीलिए इसके सिनॉप्सिस बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम भी आएगी। और जब हम इसका एक तरह से समरी देखेंगे तो आपको फील होगा कि बहुत ज़्यादा कनेक्टेड ये स्टोरी नहीं लगेगी आपको, जब तक कि आप पूरी स्टोरी नहीं पढ़ लेंगे तो। बट क्योंकि हमें इसे एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करना है तो स्टोरी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ स्टोरी तो हमारे ब्रेन में होनी चाहिए जिससे कि हम चीज़ों को कनेक्ट कर पाएँ एग्ज़ाम हॉल में। तो चलिए आगे देखते हैं। Also in this novel Faulkner uses italics to indicate points in each section where the narrative is moving into a significant moment in the past. अब एक और इसमें है नॉन लीनियर की जब बात आ रही है तो इसमें एक्चुअल में जो स्टोरी है वो प्रेजेंट और पास्ट में बहुत ज़्यादा स्विच होगी, आ, तो स्टोरी को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी, बट फिर भी मैं वही कहूँगा कि एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ चीज़ें हमारे दिमाग में अगर रह जाती हैं वर्क की तो हम पेपर में एनालाइज कर सकते हैं और अपना जो हमारे पॉइंट हैं या आंसर हैं उनको हम सही से सिलेक्ट कर सकते हैं। The use of these italics can be confusing. However, at, as time shifts are not always marked by the use of italics, the period of different time in each section do not necessarily stay in italics for the duration of the flashback. अब यहाँ पे क्या है, flashback जैसे मैंने कहा हर जगह में जहाँ पे टाइम स्विच हो रहा है पास्ट प्रेजेंट का, उसको इटैलिक्स में बताया गया है। तो आगे चलते हैं। The Sound and Fury is divided into four sections. ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, इससे क्वेश्चन बन सकते हैं इस तरह के कि कितने सेक्शन में इसको बनाया गया है। The first three are presented from the perspective of three Comptian sons. तो जो फर्स्ट थ्री हैं वो सेक्शन किसने प्रेजेंट किए हैं? Benjy and the idiot, Quentin the suicidal student and Jason the failed businessman. तो इसमें uh, आप लोगों को ये नोट डाउन कर लेना चाहिए कि जो बेंजी है, बेंजामिन, बेंजी उसका शॉर्ट नेम है, तो बेंजामिन है उसको एन इडियट बोला गया है, और क्विंटन जो है क्विंटन सुसाइडल स्टूडेंट है, और जेसन जो है वो फेल्ड बिजनेसमैन है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे नोट डाउन जरूर कर लीजिए। अब फोर्थ जो सेक्शन है वो है has a third person omniscient narrator, और जो ये थर्ड पर्सन में लिखा गया है जो फोर्थ सेक्शन है। तो चार सेक्शन आपके कंप्लीट हो गए।
अब आ जाते हैं इसमें, पिछले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ये योकने पटाफा काउंटी में क्या किया गया है, लिखा गया है, और ये क्या है आपका, ये एक इमेजिनरी वर्क है। तो इसके लिए आप अगर आपको इसको डिटेल में समझना है तो पिछला वाला आप देख सकते हैं। सो मैंने डिटेल में ये बताया हुआ है आपको इसके बारे में। The four section despite their formal differences overlap in important ways, और ये ओवरलैप होते हैं क्योंकि पास्ट और प्रेजेंट की स्टोरी जो है वो चलती दिखेगी आपको। In essence, they tell the same story, that of uh, elusive Compson's daughter and Cadence, Cadence का नाम जो कैडी है, who was divorced by her husband and uh, disowned by her family after it was revealed that her child, uh, Quinton, Miss Quinton, named for her uncle, had been conceived out of wedlock. When uh, the disgraced Caddy left the Compson household in nineteen eleven, nineteen eleven में कैडी जो है वो अपनी फैमिली को छोड़ देती है। She did not take her daughter, और अपनी डॉटर को लेती नहीं है। मिस क्विंटन जो उसकी बेटी है, remain with her family to be raised as Compson, और जो मिस क्विंटन है उसको कॉम्पसन नेम से लिया जाता है और वो आ, वहीं पर पल रही है। Although her presence is pervasive throughout, Caddy does not actually appear in the novel, और जो कैडी है वो नॉवल में उसका सिर्फ जिक्र है। She is reconstructed through the memories of her three brothers, each of whom remembers and relates to her in the different ways. अब उसे जैसा कि हमने कहा, ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा ऐसा कैरेक्टर है जो कि वहाँ पे प्रेजेंट नहीं होता है, उसको क्या किया जाता है, रिमेंबर किया जाता है। अब बात करते हैं हम समरी की। तो अब हम डिटेल में इसकी समरी देखेंगे कि स्टोरी में क्या क्या है।
So now we are going to talk about the summary of this work. The events of the first section of The Sound and the Fury take place some seventeen years after Caddy's departure. जब कैडी चली जाती है तो उससे seventeen years after, उसके बाद ये जो स्टोरी है वो शुरू होती है। और हम फर्स्ट सेक्शन के बारे में बात करेंगे। जैसा कि हमें पता है कि फोर सेक्शन इसमें हमें देखने को मिलेंगे। The first section is notoriously difficult to read. Its narrator Benji has an intellectual disability. इसमें जो बेंजी है उसे क्या है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है। The precise character of his uh, disability is not known. He is sometimes called a loony or more commonly an idiot. यहाँ पे क्या है, दो वर्ड हैं तो इसी तरह के आपके आ जाएंगे वर्क में, पेपर में कि उसे किस, जो बेंजी है उसको आ, किन दो नामों से बुलाया जाता था या what he was called. So he was called loony and more commonly an idiot.
Evidently, uh, his disability affects his ability to speak and he communicates by moaning and uh, to reason. तो यहाँ पर क्या है, उसकी जो डिसेबिलिटी है वो बाद में सिर्फ मोन कर पाता है और इस, इसी के जरिए वो कम्युनिकेट कर पा रहा है। It also distorts his sense of time. या ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर कि उसका जो जो बिहेवियर है वो सेंस ऑफ टाइम को भी क्या करता है, डिस्टॉर्ट कर देता है। And such that he can not distinguish between past and present. तो जितने सीक्वेंस होंगे, जितने सीन यहाँ पर होते हैं, वो पास्ट और प्रेजेंट में फ्लैशबैक में चलते रहते हैं। Benji experiences all time as the present and thus narrates all events including and especially memorize of uh, memories sorry memories of past events as though they occur in present. अब वो क्या करता है कि उसे ऐसा फील होता है कि जो भी उसके पास्ट uh, इवेंट्स हुए हैं वो सभी किस में हो रहे हैं, प्रेजेंट में हो रहे हैं। ये क्यों हो रहा है? Because of his disability. Unbeknownst uh, to him, the events he narrates as the present actually span uh, thirty years period from eighteen ninety-eight to nineteen twenty-eight. तो ये भी आपका नोट डाउन करने के लिए इम्पोर्टेंट uh, चीज़ है कि थर्टी ईयर का जो स्पान है वो uh, वो नैरेट करता है यहाँ पर, और वो बात करता है एटीन नाइन्टी एट से नाइनटीन ट्वेंटी एट तक। ये जो टाइम पीरियड है वो इसमें पूरी स्टोरी में आप लोगों को मिलेगा। तो ये जो पूरी स्टोरी है, जैसा कि मैंने पहले भी आप लोगों को कहा कि बहुत ज़्यादा इसमें सीक्वेंस नहीं है और जो लीनियर सीक्वेंस नहीं है, इस वजह से इसे समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट फिर भी जो चीज़ें हैं एग्जाम पर्पज से उन्हें आप बाहर निकाल कर रख सकते हैं और याद कर सकते हैं। टी जी टी पी जी टी के बारे में मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि आपको क्या करना होता है, ज़्यादातर चीज़ें रटनी है। जितनी ज़्यादा चीज़ें आप रटेंगे उतनी जल्दी आप टी जी टी पी जी टी में इजीली क्वालिफाई कर पाएंगे। अगर आप समझने पर चीज़ें ज़्यादा ध्यान दोगे तो you ji C net clear हो जाएगा, टी जी टी पी जी टी वाला सेक्शन रह जाएगा। In the first scene of the novel, Benji and his caretaker Luster, तो उसका जो केयर टेकर है बेंजी का वो कौन है, Luster, search for lost quarter near a fenced golf course. Benji, following Luster, climbs through a break in the fence and gets caught on a nail. The sensation reminds him of an earlier time, nineteen oh two. nineteen oh two का जब वो नेल पे फंस जाता है, वहाँ पर वो फेंस के गो थ्रू होना चाह रहा है और उसमें क्या है कि वो नेल पे फंस जाता है। तो जो सेंसेशन होता है उससे उसे पिछला अपना टाइम याद आता है नाइनटीन ओ टू का, when Caddy uncaught him and led him through the fence. This memory provokes another. Uh, Benji remembers uh, visiting a cemetery to see the graves of his father and brother, nineteen twelve to thirteen.
Uh, a nearby golfer calls, uh, calls for his uh, caddy, recalls more memories of Caddy. Benjy remembers Caddy's uh, wedding nineteen ten, Caddy's leaving nineteen eleven, and also sight of Caddy muddy, uh, Caddy's muddy underwear on the day of grandmother's funeral eighteen ninety-eight. तो ये कुछ चीज़ें हैं which happens in the work और uh, उसे जो मेमोरीज हैं, uh, अब यहाँ पर देखिए कि नाइनटीन ट्वेंटी एट की ये बात चल रही है और उसको uh, जो पुरानी पास्ट की जो मेमोरीज हैं वो एक सीक्वेंस की तरह आप लोग इसे भी नोट डाउन कर सकते हैं कि उसे कौन कौन सी चीज़ें रिमेंबर हुई थी। अब क्या है कि कई बार हम ये चीज़ें अगर ना भी आए आपके एग्ज़ाम में, बट इन केस आपको ये सारी चीज़ें आपने खुद से भी डिस्कशन की है, आप बैठे हुए हैं और आप खुद लिख रहे हैं ये सारी चीज़ें, तो आपको जो वर्क है उसका कंफर्मेशन रहेगा कि ये वर्क विलियम कथबर्ट फॉकनर का है और उन्होंने इसे किस टाइम ड्यूरेशन पे लिखा होगा। तो ये आपका मॉडर्न पीरियड का टाइम ही है। In the present action, Benjy and Luster return to the Compson house. There they see Caddy's daughter Miss Quinton, और uh, जो मिस क्विंटन है वो क्या है, कैडी की डॉटर है। Embracing a boy on a swing. Benjy remembered seeing Caddy embracing a boy on the same swing some time ago, nineteen oh eight and uh, nine और nineteen oh nine की ये बात है। For a moment, mother and daughter become indistinguishable, uh, indistinguishable to Benjy. Then uh, Miss Quinton sees and snaps at him. आगे चलते हैं इसमें। As uh, Benjy enters the Compson house, he thoughts turns to the castration several years earlier and to the events leading up to loss of Caddy's virginity nineteen oh nine. तो कुछ खास है नहीं, बट वो अपनी जो पास्ट मेमोरीज हैं उन्हें रिकॉल कर रहा है। वो अपना कैस्ट्रेशन के बारे में रिकॉल करता है and loss of Caddy's virginity. And his section ends in his room thirty years before it began, with the memory of Caddy holding him on the night she muddied her underwear, eighteen nineteen ninety-eight. So the story you can uh, you can just see. Uh, the actions are getting switched and uh, you can see all these things here कि जो actions हैं वो क्या हो रहे हैं, past में चले जाते हैं और uh, फिर present में आ जाते हैं।
Although Quentin has no intellectual disability, Quentin's section, like Benji's, oscillates between the past and present. तो ये भी क्या हो रहा है, oscillate हो रहा है। उनके जो क्विंटन है वो वो क्या है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी नहीं है, लेकिन जो क्विंटन का सेक्शन है, बेंजी का सेक्शन तो इसलिए ऑसिलेट होता है पास्ट और प्रेजेंट के बीच में क्योंकि उसे इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है। बट यहाँ पे क्या है, क्विंटन का जो सेक्शन है वो भी क्या हो रहा है, ऑसिलेट होता है, मींस पास्ट और प्रेजेंट में स्विच होता रहता है। The actions of the present year nineteen ten are Quentin's as he prepares to commit suicide. तो क्विंटन क्या है, वो सुसाइड uh, करना चाहती है। Quentin's preparations are partially practical and partially symbolic. They include breaking his grandfather's watch, packing up uh, his belongings, writing letters to his beloved ones, uh, loved ones, and purchasing weights, two six pounds of uh, uh, flatirons with which he uh, to drown himself, and visiting the nearby Charles River Bridge. तो यहाँ पर ये वाला जो है चार्ल्स रिवर ब्रिज, ये पिछले भी आ, ये यूजीसी नेट के क्वेश्चन में पूछा गया कि कौन से ब्रिज की वहाँ पर बात होती है, तो ये था आपका चार्ल्स रिवर ब्रिज। तो आप लोगों को इसे याद रखना है, तो पूछा जा सकता है ये question, where he will eventually commit suicide. Okay, आप अगर थर्टी मिनट आप किसी वर्क के साथ में स्पेंड करते हैं या किसी वीडियो के साथ में स्पेंड करते हैं, not only on my channel but किसी भी और चैनल पे आप अगर टाइम स्पेंड कर ही रहे हैं थर्टी मिनट्स फोर्टी मिनट्स, तो उसमें आपको नियरली आप फिफ्टी फैक्ट्स आप निकाल लीजिए और फिर नेक्स्ट थर्टी मिनट्स उनको क्या कर लीजिए, अच्छे तरीके से प्रैक्टिस कर लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपको क्या हो जाएंगी, बेहतर याद हो जाएंगी। Quentin's present actions are set against his memories of key events in his life, most of which involve Caddy or Caddy's lover. तो यहाँ पर क्या है, जो क्विंटन के आ, जो एक्शंस हैं वो ज़्यादातर किससे रिलेटेड हैं, वो कैडी, उसकी मदर और उसके लवर से रिलेटेड है। A few memories predominate. The memory of the night Caddy lost her virginity to Dalton Arms Amis uh, nineteen oh nine, ये काफ़ी बार मेंशन हुआ है, you should know. And the memory of his confrontation with the Dalton upon the discovery of Caddy's pregnancy, and the memory of his meeting Caddy's fiancé, the banker Sidney Herbert Head, from uh, whom Caddy marries in nineteen ten, despite her pregnancy by another man, and the memory of the conversation with his father in which uh, Quentin claimed he committed incest with his sister, uh, though he did not. तो यहाँ पर क्या है कि ये सारी जो मेमोरीज हैं उनके बारे में डिस्कशन चलता है।
It is uh, implied Quentin's memories and these four in particular compel his suicide. तो यहाँ पर क्या है कि uh, जो आप लोगों को देखने को मिलता है कि यहाँ पे क्विंटन की जो मेमोरीज हैं वो क्या करती हैं, उसे आ, अपनी मदर के बारे में जितनी उसकी मेमोरीज हैं वही उसे कंपेल करती हैं सुसाइड करने के लिए। And Quentin suicide is not narrated, his section ends as he walks out of his dorm. और क्विंटन का जो सुसाइड है उसे नैरेट नहीं किया गया है। The third section of the Sound and the Fury returns to Yoknapatawpha. ये योकनापटाफा क्या है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं अगर आपको याद है। And county in the year nineteen twenty eight. Hopefully कि आपने दो वीडियोस जो देखे हैं उनसे आपका आ, कुछ जो की टर्म्स हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो क्लियर हो गए होंगे। This section Jason section, जो नेक्स्ट सेक्शन है थर्ड सेक्शन, वो किसका है? जेसन का सेक्शन है, मतलब जेसन उसमें अपना जो भी थॉट है वो रखता है। Is set one day before the first on April six nineteen twenty eight. Unlike the previous two, Jason section is straightforward and for the most part linear. तो अब इसमें ये देखिए सारी बुक में एक चीज़ है कि जो जो पूरा पूरी स्टोरी है वो क्या है, लीनियर नहीं है, लेकिन क्या है जेसन का जो सेक्शन है वो लीनियर है। तो इसका मतलब ये है कि इस पार्ट से पूछा जा सकता है कि इस पूरे उसमें वर्क में कौन सा पार्ट आपका लीनियर है। Chronicles his present activities and interactions both at the Compson house and the farm supply store where he works. The local point, sorry, the focal point of his narration is his seventeen year old niece Miss Quinton. अब उसका जो focal point है वो मिस क्विंटन ही है, who as Jason describes her is very much like her mother, headstrong, rebellious and promiscuous. Jason disdained Miss Quinton as she him, both disdain uh, one another, and yet he relies on her for money, और वो उस पर rely करता है just for money. Each month Caddy sends Miss Quinton two hundred dollar check. तो इसी तरह के क्वेश्चंस ये भी आप लोगों के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आप बना कर रख सकते हैं कि टू हंड्रेड डॉलर का चेक उस भेजा जाता था, and which Jason intercepts and keeps for himself. और जेसन क्या करता है, वो uh, जो चेक है उसे अपने पास रख लेता है, मीन्स देता नहीं है उसे। Let's go ahead.
For nearly fifteen years, Jason has kept this scheme undiscovered. यहाँ पे important ये है कि पंद्रह साल तक ये बात आ, नहीं पता चलती है कि वो पैसा अपने पास रख लेता है Jason. And uh, until April sixth nineteen twenty-eight when Caddy sends a money order requiring a signature. तो जब मनी ऑर्डर भेजा जाता है उसमें सिग्नेचर की ज़रूरत होती है in place of a check. And Miss Quinton at last learns about her uncle's subterfuge. यहाँ पे क्या है कि क्विंटन को पता चल जाता है कि अब उसका जो पैसा है उसे तक उस तक नहीं पहुंचा पहुंच पा रहा है। Still Jason withholds the money. The fourth section of the novel picks up on April eight nineteen twenty eight. जो फोर्थ सेक्शन है वो नाइनटीन ट्वेंटी एट का है। तो यहाँ पर क्या है, two days after Jason section and one day after Benji's. The fourth section is narrated in the narrated in the third person and focuses primarily on the Dicey, the Compson's black servant. On the morning of April eighth, the narrator, author narrator observes Dicey's Dicey performing her chores as usual in the Compson house. As she prepares breakfast, Dicey talks to Luster, who tells her that someone broke into Jason's bedroom the night before. ये important है यहाँ पे कि जो जेसले है उसके घर में कोई घुसा और वहाँ से moments later it is discovered that Miss Quinton not only broke Jason's window but entered his bedroom, found her mother's money and stole it back and fled the house. यहाँ पे यह है कि जो मिस क्विंटन है वो जेसन के घर में जाती है and then she took all the money जो उसकी मदर ने उसे भेजा होता है उसे ले लेती है, पूरा पैसा ले लेती है और वहाँ से निकल जाता है। Jason furious goes to chase her but ultimately fails to catch her. Jason उसके पीछे जाता है बट उसे नहीं पकड़ पाता है और वो वहाँ से निकल जाता है। In Jason's absence, uh, Dilsey, Luster and Benji attends Easter service at Dilsey Church. Uh, the visiting minister preaches about redemption and Dilsey, thinking of the Compsons and events of the morning, begins to cry. She reflects, I have seen the first and the last, I see the beginning and now I see sees the ending. So this is the sentence uh, from this work you can see. Dilsey's work foretell the end of the novel soon after Faulkner's brings it to an uneventful inconclusive close. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो Faulkner है वो बिल्कुल अनइवेंटफुल और इनकंक्लूसिव क्लोज पे पहुंच जाता है और एंड हो जाता है। An appendix to novel published in nineteen forty-six details the fates of the surviving Compsons. और जो जब एक अपेंडिक्स लिखा जाता है नाइनटीन फोर्टी सिक्स में, तो उसमें जो सर्वाइविंग कॉम्पसन्स हैं उनके उनके बारे में लिखा जाता है। According to the appendix, Benjy was committed to an asylum in nineteen thirty-three. Jason moved into the apartment above the supply store and Caddy moved to Paris, where she lived at the time in the German occupation of France, nineteen forty and forty-four. Neither Caddy nor her daughter returned to Yoknapatawpha County. तो यहाँ पर लास्ट में ये हमें पता चलता है कि ना तो कैडी और ना ही उसकी डॉटर वहाँ पर योकनापटावफा काउंटी में पहुँचती है। With this we end uh, the summary of this work. You can uh, you can note down all these uh, important events and important uh, things from this work. At least uh, thirty to forty things you should note down and you should practice it. If you want the full course, you can uh, just contact on our WhatsApp if you are preparing for N V S or uh, T G T P G T U P uh, Uttar Pradesh, or whether you are preparing for U G C NET or L T or lecturer for Uttarakhand. So see you in next video. Till then, goodbye, all the best.